हेलो फ्रेंड्स स्वागता आपका नुज्जे सेकेडमी में फ्रेंड्स आपके लिए लेकर आए हैं एक और नया प्रेक्टिस है जिसमें अच्छे कोशन होगा आपके आने वाले एक्जाम आपकी जितनी भी परतोगता परिक्स आई हैं सभी में आपकी हेल्प करेगा तो चल 1990 में यहीं थी ठीक है और इसका पुनरगटित क्या गया था Ça 11 करवके 59 से शुर्ण से जानी जाती है नेरा चोबड होगा नाम को आपको चैंपिन voiture हैं अपलय जानि में जोन पक जीता था कहम जीता था यह अक किससे है भाला फैक्स है और 2016 में नोने स्वान पतक जीता था पोलेंड में अंडर 20 विसु चैंपियन में नेस्ट कोशन है निमलिकित में से कौन सा उल्जा का वानेजिक के स्त्रोत नहीं है तो फ्रेंट्स पेट्रोलियम कोईला और प्राकर्तिक यह यह तीनों क्या है के स्त्रोत नहीं है यह क्या है गैर वानेजिक के स्त्रोत है तो उप्शन डी सही आंसर होगा नेस्ट कोशन है तमिल नेडू तदा करनाटक से गुजरने वाली नदी है तो फ्रेंट्स इन दोनों राज्ये से गुजरने वाली नदी है कावेरी यह उप्शन डी सही आंसर हो जो निमिलिकित में से किस से घहरे रूप से जुड़ी है तो friends ये जुड़ी है चीनी पड़ता और विस्व दृष्टी से यानि option B ये answer हो जाएगा तो friends question अच्छे लग रहा हो तो like ज़रूर कर दीजेगा next question है मनुस्यों में निमिलिकत मैं से कौनसा अपार्थकालीन हार्मोनस है तो friends अपार्थकालीन हार्मोंस ये हार्मोंस जो त्रावीत होता है वो क्रोद, भ्य और गुस्य में होता है ठीके और जो व्यberg हार्मोंस है उसको कहते है ठीक है तो option C say answer होगा next question है धमनी तरंगों से कौन सा सब्द जुड़ा हुआ नहीं है तो friends धमनी तरंगे अनुधेरदे तरंगे होती है तो इन से जो नहीं जुड़ा हुआ हो गेंडला नहीं जुड़ा हुआ है यानि कि option C say answer होगा candle क्यों नहीं जुड़ा है क्योंकि यह जोती तरंगे मात्रग है Mac जो है धमनी की चाल से संबंदित है decibel धमनी की तरंगे से संबंदित है यानि कि option C say answer होगा candle जोती तरंगे ना कि धमनी से जुड़ा हुआ है option C say answer होगा next question computer विज्ञान में डाटा पर खत्रा उत्पन होता है जब pipeline read write access का करम apprentice के लिए बदल देती है तो option A is question का सही answer हो जाएगा next question है भारते सिविल सेवा किस governor journal वाइसराई के सासन के दोरान आरणब की गई थी तो friends यह की गई थी आपकी करणवालिस के समय में ठीक है भारते सिविल सेवा है जो होती है आये स्पीसेश पर रिक्सा है करनवालिस के समय से स्टार्ट होई थी और friends आपको बता दें करनवालिस को भारत में नागरिक सेवा का जनक भी माना जाता है तो option D से answer होगा next question है निमलिकत में से कौन सी वायू मंडल की सबसे उपरी परत है तो friends वायू मंडल की सबसे नीचली परत शो मंडल और सबसे उपरी परत है भाईय मंडल यानिके option D से आंसर हो जाएगा और friends ये 640 किलोमेटर से उपर उपर पाई जाती है और इस मंडल में हाइडोजन हेलियम की परदानता है यानि कि सबसे ज्यादे गेस हाइडोजन और हेलियम पाई जाती है भाईय मंडल में निमनिक्द में से कौन सा बैंक भारते रिजवर बैंक का एक एजेंट के रूप में कारिय करता है तो भारते रिजवर बैंक का एक एजेंट है भारते स्टेड बैंक यानि option A सही आंसर हो जाएगा नेस कोशन है जिल्लीदार गर्दन वेबर नेक किसका अभी लक्षण है तो ये लक्षण है आपका टर्न लन संर लकषण का यानि option B सही आंसर हो जाएगगा और this ये जो बिमारी है यह इस त्रीयोह में होती है यानि कि इस वीमारी के बाग इस्तरी हैं इस रोग में इनके जो गुंसोत हमहीं उन्स गुंसान सेलक्षन में घेट 1700 सथान 9 मुख्याले कहा है तो फ्रेंट्स विस्वेपार संगतन इसके स्थाबना जो होई थी एक जनुवरी 1995 में से स्टार्ट हुआ था गेट और इसका नाम चैंज क्या गया था गेट ठीक है विस्वेपार संगतन का नाम और इसका मुख्याले आपका सुजर्ड लेंड जिनेवा मे यानि option D सही आंसर होगा विदान परिसद की सदेशता के लिए नियून्ता मायू सीमा क्या है तो फ्रेंट्स विदान परिसद जो है राज्य विदान मंडल का उच सदन है और फ्रेंट्स ये 179 अनुछेद में है किसमें 179 अनुछेद में है और इसके जो सदस्प्यों होते बंगला देश का राष्टेगान अमार सोनार बंगला किसने लिखाया तो फ्रेंट्स का आंसर तो आप सभी जानता होंगे त्रविंद्रना टैगोर ने तो फ्रेंट्स कोशन अच्छे लग रहो तो लाइक जरूर कर दीजेगा ने इसको इसे ना भारत में लाग का सबसाधिक का ओता है तो फ्रेंट्स लाग का सबसाधिक उत्पादन होता है जहारकंड में उसके बाद जो नंबर पर आते हैं सेगे नंबर पर 36 घड़े और उसके बाद पश्ची मंगाल में सबसे ज्यादे लाग का उत्पादन होता है नैस कोश्य ना बच्पन भचावा अंदोलन के संस्थापक कौन है तो इसके संस्थापक हैं केला सी सत्यार्थी तो केला सत्यार्थ्थ हैं, अप्शलगे यह.अटर्ण dor При फ्रेंट आपको बतादें 2014 में सांती के लिए केला सत्यार्थी को नोबल पुरुष्कार से नवा जगाया था ठीक है तो बचपन बचाओ अंदोलन के स्थापकों ने कैला सत्यारति हैं ऑप्षन D सही आंसर होगा ने इसको इसने यदि किसी लक्टोन और प्रोटोन का समान तरंग धेरिये हो तो उसका निमलिक में से क्या समान होगा यदि इन दोनों तो फ्रेंट्स का सयांसर रहोगा समान होगा और भारत में लिगनाइट का खनन कहां होता है तो फ्रेंट्स भारत में लिगनाइट का पैजाते हैं तो वहां पर विशेषता है चंदन के पोद हो वरक्ष अपसे बिज्ञ घ्क भाट बद्या सबसे ज़azar करनाटक में हरियार बुक का, ओके, तो ये केरल से संबन दीता है, नेस्ट कोईशन है, लेप्टो स्पायरोसिस एक रोग है, जो निमली कितमें से किस से होता है, तो फ्रेंड्स आपको बता दे, ये जो होता है, ये एक बैक्टीरिया से होता है, ना कि कवक, प्रोटो जाओर विशानु से तो ये रोग होता है, आपका बैक्टीरिया से, यानि के इनमें से कोई नहीं, तो उप्शन D, सही आंसर हो जाएगा, नेस्ट कोईशन है, पिरत्वी की पपड़ी में सबसे ज़्यादा पाय जाने वाला धातू कोन सा है, इन्परेंट कोईशन है, तो पिरत्वी की में जो सबसे ज़्यादा धातू पाय जाता है, वो एल्मूनियम पाय जाता है, यनि उप्शन C, सही आंसर हो जाएगा, एल्मूनियम, ओके फ्रेंट्स, नेस्ट कोईशन है, हैपेटाइटेस मानों सरीर के किस अंको परभावीत करता है, तो फ्रेंट्स, इन्परेंट कोई जिसको हम यकरत भी कहते हैं, किसको जिगर को यकरत भी बोलते हैं, ये यूपी पुलिस में एक्जाम आया तो 90% बच्चों का ये कोशन गलत हुआ, क्योंकि यकरत की जगए जिगर दिया गया था, तो हैपेटाइटेस जिगर या यकरत को प्रभाहित करता है, जो विसानु जिनी तरोग है, ओके हंपेटाइटेस, जिसको हम पील या भी कहते हैं, तो उपसन ज哦पसन een, सही आंसर हो जाएगा, नuç को च्स тоб cockpit द website से दही जमना निमने से किसका उधारान है या दूज से दही जमना किसका उधारान है तो फ्रेंट्स यह उधारान है आपका इसकंदन का option D सही answer हो जाएगा तो लगबग हमने friends 25 question यहापर cover किये हैं तो फ्रेंट्स question अच्छे लगे हों तो like कीजएगा ठीक है और वीडियो को share करना मत भूलेगा तो आसा करता हूँ आपको question अच्छे लगे हों और आपके अच्छे से समझ आ गया होगा ठीक है friends तो comments करके जरूर बताएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल से जल सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो ऐसे ही प्रेक्टिस सेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना मद भूलेगा और किसी question में doubt है तो आप comments करके बता सकते हैं और question के बारे में आप comments कर सकते हैं ठीके आपको किस परकार का practice set चाहिए तो यहाँ पर हमने लगबग 25 question cover किये हैं तो चलिए friends आज की वीडियो में इतना ही आने वाली वीडियो के लिए आप चैनल को जरूर subscribe कर लिजेगा तो ऐसी practice set आपको मिलते रहेंगे हिंदी के अनुसर आपको और practice set cover करा देंगे ठीक है और friends यदि आप और भी त्यारी करना जाते तो अगरवाल exam card publication के आप practice set ला सकते हैं वहाँ से आप त्यारी कर सकते हैं ठीक है friends आप देशकते हैं अगरवाल exam card publication बहुत इच्छे practice set हैं ठीक है तो यहाँ पर इस चैनल के माध्यम सापकी बहुत अच्छी त्यारी चल लिए है ठीक है practice set आपके cover करा दा रहे हैं तो चलिए friends चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा thanks for watching